जिहाद क्या है मालों में जिहाद क्या है वो जो फिलिस्टेन में हो रहा है जो फिलिस्टेन लोग कर रहा है इसराइल के साथ वो जिहाद है जो 15 साल से उन पर जुलूम हो रहा है अब वो ख़ड़ा हुआ है उसके सामने डटकर ख़ड़ हुई है अब मुकाबिला कर रहा है वो त्यार इसराईल और फार फिलस्टीन में क्रिस्चन कहां से आगे यार मुझे सबह नहीं आई इसरेड़् कैसे आई थे ये सबते हैं रहीं जहीं आदाब सलाम प्रणाम नमस्ते सत्यकाल आप सबी का स्वागत है मेरे चैनल एक्स मुस्लिम स्राइल ऑफिशल पर उम्मीद आप अच्छे से होंगे दोस्तों और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है आप अगर मोबाइल पर है तो अपने आइकन पर क्लिक करें से सदू होगा आप को हमारे चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा सखाज जिहादी शाफाज जिहादी नहीं है अच्छ सफर अलो सफ्रादी कि मथरिकू आ है कोipe अ कि मैं यहाथ क क्ले का तो मैं ढीकूं तुम सब तुम द्हीको dos क क्यों थीकॉ क्यों हो ठीक हो भाई ठीक क्यों होता है यहीं तो पूछ रहा हूं क्यों होता है खराब क्यों होता है यहीं तो पूछ रहा हूं क्यों हो ठीक हो कि आप जिहादि हों कि आपको जिहादी हों आपको भाई डिफाल्ट चाहिए है आपको जेहादी हों है पर आपको खराब होना चाहिए, ठीक क्यों है कि यदे तो बताओं कि आप jahadी है jahad का मतलब क्या है कि जहाद का मतलब कुछ हो रहे लेकिन इसलाम के कुरान के अंदर कुछ हो रहे है जहाद जद्व जहाद से निकला है इसलाम को फिलाने के लिए जद्व जहाद करना जहाद है जहाद मतलब जहाद अफी सबीलिल्ला कहा पर सबीलिल्ला लिखा है कुरान के अंदर किस जगा में हर जगा में आप लोग को लगता है आप ने जहाद कुरान में से कौन सी आयद से पढ़ा है जलूम के खिलाब जलूम के खिलाब खाड़े होने का नाम ही क्या है अलहमद्धिल्ला कुरान की आयत दे दीजिए मुझे बहुत सरे आयत आपको मिर जाएंगे दे दीजिए मैं आपको आयत बताएत नहीं जहाँ जहाँ पे लफ्स चहाद लिखा में दूँ आपको मुझे पता है पता है उनको उखे जरा ऐसा कीजिए आप उन मेंसे को एक आयदी जिए जो आपकी इस बात को थाबत कर दे कौन से आयदे दो आपको यह वली कि जुनम के साखला आप खड़े होने को जियात कहते हैं बहुत सा रहत है अपको मिल जायजा आप लोग पुर्ण पर से हो तो आप यह इंसालो ना अजी तमाम लोग जरा रेफर्स नोट करना शुरू कर दें जो लोग नोट नहीं करें रिकॉर्डिंग को जिन रखिएगा टाइम स्टाम याद रखिएगा कुरान की ओ आयते हैं जहां पर लफज जिहाद लिखाव है कुरान जटनमर 25 बट development 52 करंशटन मेर 16 बटना लिखकर लोग एंसान पर 134 1 60 verse number 1, Quran chapter number 4 verse number 95, Quran chapter number 47 verse number 31, Quran chapter number 22 verse number 77 to 78, Quran chapter number 49 verse number 15, Quran chapter number 66 verse number 9, Quran chapter number 61 verse number 11, Quran chapter number 5 verse number 35, Quran chapter number 9 verse number 16, 19, 20, 24, 41, 44, 73, 16, 19, 20, 24, 41, 42, 44, 73, 81, 84, 86, 92, 92. two in تمाम आयतों में with reference जहाद की बाते की गई हूई है इन में से कुरान chapter number 25 verse number 52 गुरान chapter number 16 verse number 110 and Quran chapter number 29 verse number 69 ये तीन आयते मक्ही आयते हैं चुआ ये मक्ही आयते हिज्चित से पहले हैं लहाजा scholars का उक्तलाफ है इन तीन आईतों में कि ये तीन आईतें कुरान से जहाद करने की बात कर रही है या तलवार से जहाद करने की बात कर रही है तिबरी और अबन कसीर दोनों इन आईतों में इस चीज़ को एक्स्प्लेइन करने कोशिश करते हैं कि ये वो वला जहाद नहीं जो तलवार का जहाद है ये ह को सकता है जहाद हो जो के पुर्णाँ से, या लफज้screen से यह जहाद बिल्लिस Hahn वाली बात हो रही है, यहाँ पे. जहाद बिल्शिंशीर यानि के लिसान केते हैं ट॑ं को जुबान को, यह जुबान के जहाद की बात हो वो इन तीनों की तीनों आयतों को absolutely जहाद बिल लिसान के उपर लेके जाते हैं जुबान से जहाद की बाकी जितनी भी आयते मैंने बोली 76 टोटल नंबर आयते जो मैंने बोली है ये absolutely तलवार से जहाद वली आयात है 120 अब मुझे ये बताईए कि जो आयत आपने बोली थी वो इन में से कौन सी है जी साहिल भी आप कुछ करने लगे रहे नई मैं बोला हक है हक है हक है जितनी स्पीट से आपने सारे रिफ्रेंस दिये है जाकिर नालायक को भी आपने फेल कर दिया है अलहें अमदुलिल्लाः हाँ जी स्याफास जाहाद क्या है मालो में जाहाद क्या है वो जो फिलिस्टेन में हो रहा है जो फिलिस्टेन लोग कर रहा है इसराइल के साथ वो जाहाद है जो 75 साल से उन पर जुलूम हो रहा है अब वो ख़ड़ा हुआ है उसके सामने डख कर खर हुए, आभ मुकाबला कर रहा है, वो जिहाद ठीक है, आप कहूं को साम में साहल साहल, ये इस्राइल और फलस्तीन में क्रिस्चन कहां से आ गया दबदवल इना है, इसको गुषा दिया एमीं यह हर चेका क्रिश्चन के से घुश जाता है यार मुझे समय नहीं आई इसरेल और फ्रस्तिन की लडाई में यह क्रिश्चन लोग आगे बीच में हैं यह सर कैसे आई यह थैज्चन को क्या तकलीफ है यह इसी के लिए उसने कहा था यह मोधी ने एक डायलोग दिया था आपने यह बार सभी माजा नहीं आ रहा है कि ez सजड आपर अगया तकलीव है भई भाई डिश्चन को ओ ऐस जडेविक को क्या तकलीफ है इनको क्रिश्चन को भुसा दिए पलिस्तीन और इस्राइल की लडाई में यहूदी क्राइग इंदी कॉनर आप लोग हाज क्यों रहे उसी तरह वही तो जिहाद है ना क्रिश्चन कहां से आगे था पीच में जिहाद उसी तरह होता है ठीक है जिस पर दिलू महता है जाब जब ओन निकल पा तक उसके मुकाबले में उसी को जिहाद करता था जिए जहाद कर रहें और वो अपना देश वापस लेके रहें गए इस्राइल नहीं कर रहा है इस्राइल कर रहा है इस्राइल कर रहा है इस्राइल जिमून कर रहा है इस्राइल जिमून कर रहा है आपके कुरान में लिखा वा है कि वो इलाका आपके अल्ला ने बनी इस्राइल को दे दिया जब आपका कुरान चप्टर में तो ऑफने गर से बाहर निकालावा था वो अपना घर वापस ले रहे हैं तो दौधार साल बाद ले रहे हैं हाँ तो आप जिस घर मेरा रहे हो ना वो घर मेरा था दौधा सल पहले तो अगर आपका था तो साबत कर दो ले लो मुझे लिड़ाई करके तो इस्टाई करता है कहाँ पर आप लिखा वह कर? कुरान में से घकायद दिखाएं इसमें लिखाओ कर ये फलस्तिन की ये फलस्तिन है कुरान उन लोगों को खुद यहूदी कहता है मुझे दिखा दो किस वक्त अल्ला ने यहूदियों को मुसल्मान के दिखाओ कर दो कि YOUR नहीं क्या है का कर दो इसक्षे яв कर. कि थाहरम का नाल नाल सिर्फ श्रान नाल, वह एक धारम experienced जो के ऊपर चलते हैं वह अंकि धारमिक वैलीउस है आपकि धारमिक वैलीउस क्या है यहूदा एक इंसान का नाम था हाँ हाँ मुझे पता इंसान का नाम था मैं बोज रहा हूँ कि वो एक धरम थे उनकी धार्मिक वैलियूस थी आपकी धार्मिक वैलियूस के है हमरा धरम इसलाम है आपका धरम इसलाम है आपका धरम नहीं है वो आपका दीन है अलागता है वो बही बात खतम हो गई, that's it, so now you tell me, कि यहूदियों को वो जमीन दी गई है, right? कब दिया गया था उसको? कुरान चेप्टर नमर 5 वर्स नमर 2021 बोला था भी? कब दिया गया था? कुरान चेप्टर नमर 5 वर्स नमर 2021? मैं बोल रहा हूं कब दिया गया था उसको? मुसा को मुसा की कौम को बनी इसराईल को. इसलिए उसज़ागानाम इसराईल का. कि इसको पहले कितने साथल पहले की बाता वो? साठे चार हजार साल पहले? सारे चार हजार साल पहले मुसलestar Islam आया था? जी बिल्कुन. कहाँ पहले लिखा है? कैसे बता नहीं कहा पर लिखा यार किससे भी पहले आया ता या इससे बाद आया था बता दो मैं आपकी बात मालनूँगा मुसा कब आया था मुझे जितना दुमालोग है सारे तीन हाद सार पहले खुश बेतरी तो उनको बनी इसराइल को यह जगा दे दी इसलिए इस जगा का नाम इसराइल बन गया करेक्ट क्योंकि बनी इसराइल को दिया गया था अब यहोदी एक बंदे की नसल है करेक्ट अब यही आसल यहूदी है आप ठाविक करो तो यहूदी एक बंदे की नसल है ना अब यहूदी एक नसल है ना अभी तुन्हें बोला था एक ब्लट लाइन है ना वर नहीं मनेंगा नहीं मनेंगा यह इंडिया में, यार सबर करें यार सुनें, इंडिया में एक चीज चलती है इसे कहते है गोतरा, ठीके, इसी चीज को कहते है शज्रा नस्व, इसी चीज को कहते है लीनियज ट्री, यहूदियों के पास every single family of Yehudi has their lineage tree, so to prove that they are actually Yehudi from this same tribe, from this same land, from 12th tribe of Israel, यह वो tribes हैं और उनके पास अपरी tribe की lineages हैं पूरी-पूरी, they are very very thorough, जैसे यहां पे ब्रहमन लोग हैं, जो के बहुत थारो होते हैं इस चीज के अंदर, यह लोग भी बहुत थारो हैं इस चीज के अंदर, इनकी extensive, आप किसी भी Yehudi को पकड़ लें, वो आपको अपनी complete lineage दिखा सकता है, this is how picky they are, इसी वज़ा से तकरीबन 2000 साल से वो बिखरे में हैं, फिर भी उनकी language खतम नहीं हुई, उन्होंने अपनी language खतम नहीं दी, एक ऐसी country, जिस country का वजूद खतम हो गया, वजूद खतम कर दिया गया, नाम बदल पंद्रवाई सेंचरी में, फिफ्टीन सेंचरी में, आपके जब तुरकों ने इस जगा को दुबारा कबजा किया, तो वहाँ पे जा कि उन्होंने इस लैंड का इस जगा का नाम भी इसराइल से बदल के फलस्तीन रख दिया, फिफ्टीन सेंचरी में, सिरफ पांतों साल फलस्तीन प्रॉपर पड़ा था, उस टाइम पे नाम भी बदल किया, फिर भी पांतों साल गुदर के हैं, नाम तक बदल दिया उस लैंड का, फिर भी यहूदियों ने अपनी जुबान सही रखी है, इस वकत भी हर यहूदी हीवरू बोलता है, चाहे वो कनेड़ा में हो, यॉरोप में हो, किसी भी जगह वो अपनी जुबान नहीं उन्होंने छोड़ी, देन और हिस्ट्री, देन और लीनिज, तुम लोगों कि तुमें पता नहीं है, जिस जगह पे गए तलवारों से लड़ाई की, उनकी औरतों गुलाम बनाया और उनमें से बचे बदा किया ग मुसलमानों की कहने पर? कौन मुसलमान को खाथा? आपका उस वकद का जो शेयक है, शेयक क्या नाम था उसका यार? अबन इदेश्यका की बात कर देगा? हाजी अमीन हाजी अमीन हुसाइनी जो के उस वकत का ग्रेट कमांडर था वो जा के हिटलर से मिला और उस ने जुईश होलो कास्ट को शुरू करवाया इस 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 ते यह को मेरा प्यारा बच्चा यह ले हाजी अमीन अलहुसाइनी इस ने कहा था कि जी अगर मुझसे पैसे चाहिए मेरी सपोर्ट चाहिए ओ हिटलर तेरे को तो तो तुमने यार एक सवाल करते हैं उसका पूरा जवाब ले लिए और फिर अगली बात किया अगर तुम लोगों को बाते करने आती हैं सवाल करने आता हैं जवाब लेने नहीं आते तो स्टॉप इट ये ने देखो ये हाजी अमीन हुसाइनी ये जाके मिला था ठीक है ये उस जमाने का ग्रैंड मुफ्ती था ग्रैंड मुफ्ती ये वोज दी ग्रैंड मुफ्ती आफ डाट टाइम ये मिला हिटलर से इसके उपर एक नहीं हजारों बुक्स लिखी हुई है ये इटलर से मिला इसने उसे का कि अगर मुझे से पैह चाहिए मेरी सपोर्ट चाहिए तो जूज को जिन्दा ना रहने देना तुम ने लड़ाई तो करनी करनी है लेकिन इस लड़ाई के अंदर यहुदियों को भी क्योंकि हमारी आद तब तक नहीं आईगी जब तक एक-एक जू को हमने मारनी देना तो हमें जू इसका अर्टिकल दिखार और आपको यह पी कल लिखाव आई लि नहीं जी सर, क्योंकि से पैसे चाहिए थे मुसल्टों के देखो यहुदी लोग कहा ही भी हर जगा से ही मार खाता है मतलब वो इराक से भी मतलब इराक का जो मतलब क्या था जाना में उसका पता नहीं वो भी इराक को मार के मतलब बंदी बना के ले गाए तक हम को गुर्वाम बना के ठीक है वो भी हर जगाई जाता है तो मुसल्मान हर जगाए तो एराग जो है वो भी मुसल्मानों कहीं था ना तो मुसल्मानों ने हमेशे यहूदियों को मार रहे है ना नहीं ता री है लेकिन वी लौज नहीं अब इसा करो मेरे बच्चे नहीं आद आप उसकित नहीं है तुम्हें सिर्फ बाते करनी आती है लेकिन तुम्हें नॉलिज तूर रुपए का नहीं है that I understood, so you have got every answer, अब आप ऐसा करें घर जाए और चूसनी लेकर सो जाओ, ना मानने, सर आप किसने के मानने, मैंने के घर जाओ, चूसनी लेकर सो जाओ, क्योंकि आपको तमीज ही नहीं है, आपको अकल ही नहीं है, आपको वीज़ सह जाओ, और आपको तरनो पर करो सुनी नहीं है, बेवक। है, आपको पर मैंने पिgomery आपको परेंगड़ से लेकर, आपको तूसती है, उुकक्क। तर फूस्चव थैए, पिसandIES स्क्ष। पर्ष़ड़ का वीज़ब मैंने अपको है, तूस्च़ का वीं